अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you science class 8th। आज हम स्टडी करेंगे Chapter 8 More Organ System का topic The Human Excretory System. तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। The topic is the human excretory system. So this is another interesting information. You know that how the liquid waste material from our body excretes, कि किस तरह से जो लिक्विड वेस्ट मटेरियल है हमारा बॉडी का, ठीक है, वो किस तरह से बाहर निकलता है, किस तरह से वो खारिज होता है। तो हम स्टार्ट करते हैं the human excretory system. First of all हमें ये पता होना चाहिए कि excretion क्या होती है। So it is the removal of waste products of chemical reactions, excrete water and salts. Excretion क्या है कि ये वेस्ट प्रोडक्ट्स का रिमूवल है, और वो वेस्ट प्रोडक्ट्स कौन-कौन से हैं? वो केमिकल रिएक्शन से जो प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, केमिकल रिएक्शन से कौन-कौन से वेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, लाइक यूरिया, ठीक है, और इसके अलावा जितना भी अनवांटेड सब्सटेंस है, ठीक है, जो कि हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड नहीं होता, ठीक है, वो सारा क्या होगा, वो भी वेस्ट मटेरियल होता है, और उसको भी हम केमिकल रिएक्शन से जो प्रोड्यूस होगा अनवांटेड वेस्ट, ठीक है, उसको भी हम एज अ वेस्ट हम काउंट करेंगे और वो भी हमारी बॉडी से एक्सक्रीट हो जाता है। सिमिलरली अगर हम बात करें एक्सेस वाटर की, तो एज you know हमारी बॉडी को एक limited amount of water required होता है, तो जैसे ही हमारी बॉडी में एक्सेस वाटर होगा तो जो एक्सेस वाटर है वो भी एज अ वेस्ट काउंट होता है और उसको भी हम अपनी बॉडी से एक्सक्रीट कर लेते हैं। अगर नेक्स्ट बात करें सॉल्ट्स की, तो सॉल्ट्स जो हैं, जो हम खाना खाते हैं, फूड जो हम इनटेक करते हैं, उनमें जो सॉल्ट्स मौजूद होते हैं वो भी क्या होते हैं, हमारी बॉडी के वेस्ट मटेरियल्स होते हैं, ठीक है। Uh, one thing, uh, must kept in mind that कि जो excretion है इसको आप फेसेस के साथ कंफ्यूज मत कीजिएगा, ठीक है। जो फेसेस जो कि हमारा, uh, लार्ज इंटेस्टाइन से जो हमारी excretion होती है, ठीक है, so that is, uh, something else. यहाँ पर हम बेसिकली, बेसिकली बात कर रहे हैं लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट्स की, ठीक है। यहाँ किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं।
ठीक है, और हम उस लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट्स को हमने बाहर निकालना है। उस लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट्स में क्या-क्या चीजें आ जाती हैं, यूरिया है और जितना भी अनवांटेड सब्सटेंस है जो बेसिकली केमिकल रिएक्शन से, अ, पैदा हो रहा है, ठीक है। जैसा कि आपको पता है हमारी बॉडी का एक मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है जिसमें केमिकल रिएक्शंस जब होते हैं तो जितना भी अनवांटेड सब्सटेंस होता है जो हमारी बॉडी को रिक्वायर्ड नहीं होता, ठीक है, वो सब क्या काउंट होता है, as a waste products count होते हैं। सिमिलरली एक्सेस वाटर, सॉल्ट्स, इन सबसे मिलकर एक लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, and that is called urine, ठीक है। उस लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट्स को हमने एक नाम दिया, that is urine, ठीक है, और वो यूरिन जो है वो हमारी बॉडी से एक्सक्रीट कर जाता है। क्लियर? अब हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि हमारा जो Human Excretory System है वो बेसिकली किस चीज पर कंसिस्ट करता है। So there are two main organs of the human excretory system. The first is kidneys and the second is bladder, ठीक है। अभी नेक्स्ट बोर्ड पर जब हम डायग्राम स्टडी करेंगे तो वहां, वहां मैं आपको ये चीज बताऊंगा कि किडनीज जो हैं वो कहां पर हैं और ब्लैडर जो हैं वो कहां पर है, ठीक है। अब हम बात करें कि ये किडनीज जो हैं ये कहां पर लोकेटेड हैं हमारी बॉडी के अंदर, हमारा जो ह्यूमन स्ट्रक्चर है इसमें किडनीज कहां पर लोकेटेड हैं। So two kidneys located at the back above your waist, ठीक है, जो आपकी वेस्ट होती है इसके जो अबव बैक साइड पर, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर यहां पर आपकी किडनीज जो हैं ये लोकेटेड होती हैं, ठीक है। हर इंसान के अंदर जो है वो दो किडनीज होती हैं, ठीक है। और इसका बेसिकली प्रोसेस क्या है किडनीज का, ये हमारी बॉडी से जितना भी लिक्विड वेस्ट मटेरियल है उसको फिल्टर्ड करके उसको बाहर निकालती है, ठीक है। अब ये चीज मैं आपको इस तरह से समझा सकता हूं, जैसा कि हम जब चाय बन जाती है तो चाय को हम जब छानते हैं तो हम एक छन्नी का इस्तेमाल करते हैं, और जब आप उसमें से चाय छान रहे होते हैं तो चाय जो है वो छन के बाहर निकल आती है और उसके अंदर एक रेजिड्यू जो है ऊपर, अ, रह जाता है जिसको हम बाद में थ्रो कर देते हैं क्योंकि वो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो सिमिलरली लाइक छन्नी यहां पर क्या कर रही है, चाय को फिल्टर्ड कर रही है। सो, हम ये कह सकते हैं कि जो किडनीज हैं बेसिकली इनका फंक्शन क्या है, लाइक जस्ट लाइक छन्नी, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, ये फिल्टर्ड कर रहे हैं। एंड द वन थिंग, ये जो लिक्विड वेस्ट मटेरियल जो हम फिल्टर्ड कर रहे हैं ये किस चीज से फिल्टर्ड कर रहे हैं, ये बेसिकली हम अपने ब्लड से फिल्टर्ड कर रहे हैं, ठीक है। जो आपके ब्लड के अंदर जो वेस्ट मटेरियल होता है, ठीक है, उसमें से हम ये सारे प्रोडक्ट्स हम फिल्टर्ड आउट कर लेते हैं, ठीक है, and then it becomes a fluid which is called urine, ठीक है, और वो यूरिन जो है वो हमारी बॉडी से एक्सक्रीट कर जाता है।
क्लियर? आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम डायग्राम डिस्कस करते हैं तो वहां आपको ये चीज और ज्यादा क्लियर हो जाएगी कि किस तरह से हमारे जो बॉडी जो ऑर्गन्स हैं वो किस तरह से फंक्शन कर रहे हैं और किस तरह से हमारा जो वेस्ट मटेरियल है वो एक्सक्रीट हो रहा है। तो आइए चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। जी, excretory system, ये आपको एक डायग्राम नजर आ रही है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि ह्यूमन बॉडी के अंदर दो किडनीज होती हैं, तो ये first kidney and this one is the second kidney, ठीक है। सिमिलरली मैंने आपसे कहा था कि बॉडी में टू मेन ऑर्गन्स होते हैं, किडनीज एंड ब्लैडर, ठीक है। तो जो ये वाला पोर्शन है इसे कहते हैं ब्लैडर, इस पार्ट को कहते हैं ब्लैडर। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि ब्लैडर और किडनीज जो हैं वो क्या हैं, ठीक है। अच्छा, अब होता क्या है कि हमारी, क्योंकि हमने फिल्टर्ड करना है सारा जो वेस्ट प्रोडक्ट्स है हमने फिल्टर्ड करना है ब्लड से, ठीक है। सबसे पहले हम अपनी बॉडी से जो ब्लड है वो हम लेकर आएंगे किडनीज के अंदर, ठीक है। अब हमारी किडनीज के साथ आर्टरीज अटैच होती हैं और ये आर्टरी करती क्या है, ये ब्लड को लेकर आती हैं किडनी के अंदर, ठीक है। यहां मैं लिख देता हूं कि आर्टरी का फंक्शन जो है वो क्या है। It uh, carried the blood to the kidney, okay, ये ब्लड को लेकर जाती है किडनी तक, क्लियर। अब किडनी का बेसिकली वो फंक्शन है जो कि मैंने आपसे डिस्कस किया था, जैसे हम चाय में हम छननी इस्तेमाल करते हैं फिल्टर्ड करने के लिए, तो किडनी जो है वो बेसिकली वो उस ब्लड को फिल्टर्ड कर रही है। अब किडनी किस तरह से फिल्टर्ड करती है, किस तरह से वो वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालती है ब्लड से, ठीक है, तो ये हम इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में स्टडी करेंगे। फिलहाल आपको ये बस पता होना चाहिए कि किडनी यहां पर क्या एक्ट कर रही है, एज अ छननी के तौर पे एक्ट कर रही है, जो कि हमारे ब्लड से जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं like urea, excess water and salts, ठीक है, और जितना भी अनवांटेड सब्सटेंस हैं, ये सारे क्या हैं, ये वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं। तो किडनी जो है वो बेसिकली इन वेस्ट प्रोडक्ट्स को ब्लड से बाहर निकाल रही है, ठीक है। अब किडनी ने उस ब्लड से सारा वेस्ट मटेरियल बाहर निकाल लिया, एंड जो आपका ब्लड था वो क्लीन हो गया। अब आपका ब्लड क्या हो गया, साफ हो गया। अब उस ब्लड ने दोबारा बॉडी में जाना है, तो ब्लड जो है वो आपका बॉडी में जाता है थ्रू वेन्स। ये जो ब्लू से आपको पाइप बने हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है, ये क्या है, ये वेन्स हैं, ठीक है। तो यहां मैं वेन्स का भी फंक्शन लिख देता हूं। वेन्स का फंक्शन क्या है, that it carries, carries the blood from kidney, ठीक है। तो ये किडनी से जो क्लीन ब्लड है, ठीक है, it carries the clean blood. यहां चीज मेंशन कर देते हैं ताकि आपकी चीज क्लियर हो जाए कि it carries the clean blood, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा अब कि it carries the clean blood from the kidney, ठीक है। ये किडनी से क्लीन ब्लड लेकर बाहर जाएगा वेन्स। और अब जो हमारा सारा जो वेस्ट मटेरियल था, जो कि यूरिया, सॉल्ट, एक्सेस वाटर और जो अनवांटेड सब्सटेंस था, ठीक है, ये सारा मिलकर क्या बन जाएगा, एक फ्लूइड बन जाएगा और उस फ्लूइड को हम क्या कहते हैं, यूरिन कहते हैं, ठीक है। अब वो यूरिन इन यूरिटर से पास करता हुआ, ये सब क्या हैं, ये यूरिटर्स हैं, ओके, ये भी यूरिटर है, ठीक है। सिमिलरली वो सारा यूरिन इन यूरिटर से पास करता हुआ वो आ जाएगा ब्लैडर के अंदर, ओके। तो ये सारा यूरिन जो है वो यहां से पास करता हुआ आ रहा है, ठीक है। मैं यहां पर लिख देता हूं कि ये हमारा बेसिकली इसमें यूरिन जो है ये फ्लो कर रहा है, ठीक है। और ये वो फ्लो करता हुआ कहां पर आ रहा है, ये ब्लैडर के अंदर आ रहा है। So bladder, bladder is just like a, uh, थैली, ठीक है, ये थैली की नुमा होती है, ठीक है, जिसमें सारा जो यूरिन है, जो लिक्विड वेस्ट है, वो यहां पर आकर स्टोर हो जाता है, ठीक है। अब जैसे ही वो सारा लिक्विड, वो सब कुछ यहां पर आकर स्टोर हो जाएगा, यहां पर आपको नीचे एक रिंग नजर आ रहा है, ठीक है, इसको बेसिकली कहते हैं रिंग ऑफ मसल। इसको क्या कहते हैं, रिंग ऑफ मसल। और रिंग ऑफ मसल का फंक्शन क्या होता है, ये इसने इस ब्लैडर को क्लोज किया हुआ होता है, ठीक है। ये जितना भी लिक्विड वेस्ट है उसको बाहर नहीं आन, अ, नहीं आने देता, ये उसको क्लोज करके रखता है, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ही हमें फील होता है कि हमारा ब्लैडर जो है वो फिल हो गया है, ठीक है, तो हमें, अ, एक इंडिकेशन आती है कि हमें अब वॉशरूम जाना है। और जैसे ही हम जब वॉशरूम जाते हैं तो आपका ये जो रिंग ऑफ मसल है ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है, ठीक है। ये तब तक वैसे ये तब तक ओपन नहीं होता unless and until you go to the washroom, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम वॉशरूम जाते हैं तो आपका ये ring of muscle automatically open हो जाता है और आपका जितना भी लिक्विड वेस्ट है वो इन ट्यूब्स के थ्रू बाहर आ जाता है, ठीक है, तो आपका लिक्विड वेस्ट जो है वो सारा इन ट्यूब्स के थ्रू बाहर आ जाता है। क्लियर? आई होप आपको ये सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हमारी बॉडी का जो एक्सक्रीट वेस्ट प्रोडक्ट है वो किस तरह से हमारी बॉडी से बाहर निकलता है, कौन कौन से ऑर्गन्स हैं जो इसमें वर्क परफॉर्म कर रहे हैं, कैसे आपका ब्लड जो है वो, अ, क्लीन होता है और ब्लड दोबारा से क्लीन ब्लड जो है वो बॉडी में चला जाता है और आपका वेस्ट प्रोडक्ट मटेरियल जो है सारा बाहर आ जाता है। हम एक बार फिर से इस प्रोसेस को गो थ्रू करते हैं ताकि आपको ये मजीद क्लियर हो जाए। तो बेसिकली हो क्या रहा है, हमारा जो Human Excretory System है वो टू मेन ऑर्गन्स पे कंसिस्ट करता है, that is kidneys and bladder. अब जो ब्लड है जिसमें वेस्ट प्रोडक्ट्स अटैच है वो आता है किडनी के अंदर, किडनी उसको क्या करता है, फिल्टर आउट करता है, उसमें सारे वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो बाहर निकाल देता है, ब्लड आपका क्लीन हो जाता है और वो ब्लड वेन्स के थ्रू जो है वो दोबारा बाहर चला जाता है। तो ब्लड जो है वो आर्टरी के थ्रू किडनी में आता है और वेन्स के थ्रू जो है वो बाहर चला जाता है। और वो जो आपका वेस्ट प्रोडक्ट्स जो कि हमने मिल, मिलकर एक फ्लूइड बन जाता है, उस फ्लूइड को हम कहते हैं यूरिन, और वो यूरिन आपका यूरिटर से फ्लो करता हुआ वो आता है ब्लैडर के अंदर, ब्लैडर के अंदर आके वो यूरिन आपका स्टोर हो जाता है unless and until your bladder fills. ठीक है, जैसे ही वो फिलअप होगा, रिंग ऑफ मसल जो है वो पहले शुरू में क्लोज होता है, वो उस फ्लूइड को बाहर नहीं आने देता, लेकिन जैसे ही वो फिल होता है हमें एक इंडिकेशन आती है और हम वॉशरूम जाते हैं और आपका रिंग ऑफ मसल जो है वो ओपन हो जाता है और आपका लिक्विड वेस्ट सारा यूरिन जो है वो इन ट्यूब्स के थ्रू बाहर आ जाता है। ठीक है, तो ये था Human Excretory System। And the one thing, जब मैं excretion के बारे में आपको बता रहा था तो मैंने कहा था कि excretion जो है वो उसमें वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो केमिकल रिएक्शंस के थ्रू जो प्रोड्यूस हो रहे हैं, एक्सेस वाटर एंड सॉल्ट्स। मैंने बात की थी इसमें एक्सेस वाटर की, तो क्योंकि हमारी बॉडी में बहुत ज्यादा पानी जो है वो मौजूद है, ठीक है, हमारी बॉडी जो है वो पानी पर भी कंपोज कर रही है, तो जैसे ही हमारी बॉडी में पानी की क्वांटिटी बढ़ जाती है तो ये उस कॉन जो एक्सेस वाटर है उसको भी ये बाहर निकाल देता है। सो हम ये भी कह सकते हैं कि जो आपका Human Excretory System है, it maintains the amount of water, ठीक है, it controls the amount of water in your body. ठीक है, तो यहां से हमें इसका एक और फंक्शन भी पता चल गया। वो फंक्शन क्या है, that it controls the it controls the amount of water of our body, ठीक है। तो ये हमारी बॉडी से जितना भी एक्स, अ, वाटर है उसको भी, उसकी अमाउंट को भी कंट्रोल करता है, एक्सेस वाटर को रिमूव कर देता है, ठीक है। और इस तरह से हमारी बॉडी का जो भी, अ, लिक्विड है वो भी मेंटेन रहता है। क्लियर? आई होप आपको ये lecture समझ आ गया होगा। सो टेक केयर, अल्लाह हाफिज।